बरेली से कबर है जहांपर बरेली में देरात हुआ बेशन सलक हाथसा और हाथसे में दो लोगों की हुई है मौत मौके पर दो लोगों की मौत हो गई सलक हाथसे में तीन लोग गंबीर रूप से घायल हो गए है आपको बता दे कि अग्यात वाहने कार में मारी है टककर जिससे दो लोगों की मौत हो गई और तीन लोग गम्री रूप से घायल है अग्यात वाहने कार में तककर मारी है और तककर से रोड की नौरे खाई में गिरी है कार गायलों का अस्पताल में चल रहा है इलाज और मौके पर पहुंचे पुलिस इस पूरे मामले की जांच में जुटी है पुलिस ने शवों को जिला स्पताल मोर्चरी में बिजवाया है शाहित आना चेत्र के वसावन पुर्म भटे की पास की लिगटना बताई जा रही है देर रात हुआ है भीशन सड़क हाथसा हाथसे में दो लोगों की मौत हो गई देर रात बेशन सड़क हाथसा हुआ जिसमें दो लोगों की मौत हो गई तीन लोग गंबे रूप शे गायल है गायलों को जला स्पताल में बर्ती कराया गया है बरेली में देर रात बेशन सड़क हाथसा हुआ इस कबर पर जदा जानकारी के लिए बरेली से हमारे सम्वादाता शानू हमारे साथ जुड़ चुके हैं शानू 20 सालक हाथसा हुआ है और क्या कुछ अदी का बेट है इस कबर पर आपके पास सब्सक्राइब पर जानगारी मिली वहां के लोगों ने बताया तो तो अग्याद बाहन ने इसको तक्कर मारी और अनियंतरित होकर के खाई में जाकर के गिल पड़ी जहां पर यह पूरी तरीके द्वस्त हो चुकी है हैं तसबीरों में आप दरसक साथ तौर पर से देख सकते हैं बुरी तरह से लोग हैं वहां पर गायल पड़े हुए हैं और दो लोग की पर मौके पर मिती हो जाती है और जब मौके पर पहुंचती है पुलिस तो पुलिस ने जो सब उश्माटं के लिए बेज दिया है हम तस्विर बीषिन सब्सक्राइब है और किसी तरह से लोगों को तया है आभ बहुत बहुत शुक्रिया अधिक अपयॆत के लिए भरेली में देज़ रात एक भीषन सड़कास्सा गया गया जिसमें दो लोगों कि मौटीं तुल गम्बी रूप से गायल है जिनने जुला स्पताल में भरती पर रहा गया